आज के पाठ में हम पढ़ेंगे रेखा, रेखाखंड एवं किरण का परिचय, कोण किसे कहते हैं और कोणों के प्रकार। रेखाखंड, आप चित्र में गौर से देखें, इसमें दो अंत बिंदु हैं, अर्थात एंड पॉइंट। इसके बाद है किरण। किरण में एक ही अंत बिंदु है और रेखा, इसमें कोई अंत बिंदु नहीं है, ये असीमित दूरी तक जा सकता है। कोण किसे कहते हैं? दो किरणों के बीच के झुकाव को कोण कहते हैं। आप चित्र में देख रहे हैं दो किरण हैं, ओ ए और ओ बी। ये इन दोनों का अंत बिंदु एक ही है और इन दोनों के बीच जो झुकाव हो रहा है वही कोण कहलाता है। जीरो डिग्री से अधिक और 90 डिग्री से कम को न्यून कोण कहते हैं। 90 डिग्री के कोण को समकोण कहते हैं। 90 डिग्री से अधिक और 180 डिग्री से कम के कोण को अधिक कोण कहते हैं। 180 डिग्री के कोण को ऋजु कोण कहते हैं। 180 डिग्री से अधिक और 360 से कम को बृहत कोण या प्रतिपूर्ति कोण या रिफ्लेक्स Angle कहते हैं। 360 डिग्री के कोण को कंप्लीट Angle या संपूर्ण कोण कहते हैं। पूरक कोण या कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। यदि दो कोणों का योग 90 डिग्री हो तो प्रत्येक कोण एक दूसरे के पूरक या कॉम्प्लीमेंट्री कहलाते हैं। उदाहरण के लिए 30 डिग्री और 60 डिग्री, ये दोनों, चूँकि इन दोनों का योग 90 डिग्री होता है, इसलिए 30 डिग्री का पूरक 60 डिग्री हुआ और 60 डिग्री का पूरक 30 डिग्री कहलाएगा। संपूरक कोण अर्थात सप्लीमेंट्री एंगल्स। यदि दो कोणों का योग 180 डिग्री हो तो दोनों एक दूसरे के संपूरक या सप्लीमेंट्री कहलाते हैं।
एग्जाम्पल के लिए 120 डिग्री का कोण और 60 डिग्री का कोण। हम देख रहे हैं कि दोनों को जोड़ते हैं तो 180 डिग्री होता है। अतः 120 डिग्री का सप्लीमेंट्री या संपूरक हुआ 60 डिग्री का कोण और 60 डिग्री का संपूरक हुआ 120 डिग्री का कोण। आसन्न कोण यानी कि एडजेसेंट एंगल्स। यदि दो कोण इस प्रकार हों कि उनका एक उभयनिष्ठ शीर्ष है, दिए गए चित्र में उभयनिष्ठ ओ है, उनमें एक उभयनिष्ठ भुजा है। इस चित्र में ओ बी भुजा हम देख रहे हैं कि उभयनिष्ठ है। जो भुजाएँ उभयनिष्ठ नहीं हैं वे उभयनिष्ठ भुजा के एक एक तरफ हैं। इस चित्र में हम देख रहे हैं ओ ए और ओ सी ओ बी के दोनों ओर हैं। अतः Angle ए ओ बी और Angle बी ओ सी आसन्न कोण के उदाहरण हैं।
रैखिक युग्म अर्थात लीनियर पेयर ऐसे आसन्न कोणों का युग्म होता है जिनकी वे भुजाएँ जो उभयनिष्ठ नहीं हैं विपरीत दिशा में किरणें होती हैं। दिए गए चित्र में कोण एक और कोण दो रैखिक युग्म का उदाहरण है। शीर्षाभिमुख कोण अर्थात वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। दिए गए चित्र में हम देख रहे हैं कि चार कोण बन रहे हैं, कोण एक, दो, तीन और चार। दो रेखाएँ दो रेखाएँ जब एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही हैं तब चार कोण बन रहे हैं, एक, दो, तीन और चार। यहाँ दो दो का दो जोड़ा बन रहा है, एक और तीन, दो और चार। ये दोनों एक और तीन एक दूसरे के सामने हैं, दो और चार एक दूसरे के सामने हैं। ये शीर्षाभिमुख कोण है और इनकी विशेषता ये है कि शीर्षाभिमुख कोण बराबर माप के होते हैं। कोण एक अगर 120 डिग्री का है तो कोण तीन भी निश्चित रूप से 120 डिग्री का होगा। कोण दो अगर 60 डिग्री का है तो कोण चार भी 60 डिग्री का ही होगा।